बीते 24 जनवरी को दुर्ग स्टेट बैंक के मैनेजर से 18 लाख रुपए की धोखाधड़ी के मामले में दुर्ग पुलिस ने चार आरोपियों को दिल्ली से गिरफ्तार कर दुर्ग लाया। शातिर आरोपी लोकेशन बदलकर पुलिस को बार बार चकमा दे रहे।
बीते 26 जनवरी को कैलाश मध्यानी वेंकटेश मोटर दुर्ग के मालिक के नाम से फर्जी कॉल कर 18 लाख रुपए भारतीय स्टेट बैंक शाखा दुर्ग के मैनेजर से अनजान अकाउंट नंबर में आरटीजीएस करवाने वाले गिरोह का पर्दाफाश आखिर दुर्ग पुलिस ने कर दिया है। पुलिस द्वारा मिली जानकारी के अनुसार गिरोह में कुल सात आरोपी थे, जिनमें से चार आरोपी विकास, पुनीत मुन्ना एवं पवन मांझी को दिल्ली एवं हरियाणा से गिरफ्तार कर लिया गया। पूछताछ पर पुलिस को पता चला है कि आरोपी शातिर हैं और इनके ऊपर पहले भी कई मामले दर्ज हैं और इसी फर्जी तरीके से अक्सर घटना को अंजाम दिया करते थे। वहीं गिरफ्तारी के दौरान डेढ़ लाख नकद, सात एटीएम कार्ड, मोबाइल फोन जब्त किया गया है। साथ ही तीनों आरोपियों के बैंक अकाउंट में रखे 35 लाख रुपए को फ्रीज कर दिया गया है। वहीं तीन आरोपी विनय यादव, करण और राजन कपूर की तलाश अभी दुर्ग पुलिस कर रही है।
ये थाना मोहन नगर का एक मामला है जिसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके पास एक कॉल आया था कि हम कैलाश मध्यानी बोल रहे हैं रायपुर से वेंकटेश मोटर्स से और उन्होंने 18 लाख के आरटीजीएस थर्ड पार्टी को करने के लिए बोला था। वो आरटीजीएस होकर ट्रांसफ़र हो गया। बाद में पता चला कि वो एक फ्रॉडस्टर का कॉल था जिसमें उन्होंने 18 लाख रुपए किसी थर्ड पार्टी को ट्रांसफ़र कर दिया था। इस मामले के संज्ञान लेते हुए फोर ट्वेंटी का अपराध कायम हुआ मोहन नगर में और उसके बाद दुर्ग साइबर की टीम और जिला की टीम बाहर जाके चार लोगों को गिरफ्तार की इस पूरे मामले में, जो कि अलग अलग राज्यों में अलग अलग अकाउंट्स में इन्होंने पैसे को ट्रांसफ़र किया हुआ था। अभी तक चार लोगों की गिरफ्तारी हुई है, तीन लोगों की गिरफ्तारी शेष है इसमें। उनका अलग अपना डिपार्टमेंटल जो भी इंक्वायरी उनकी चलेगी, लेकिन जो प्रोटोकॉल जो इन, इन्होंने इनको फॉलो करना था उन्होंने नहीं किया, वो अलग से उनका चलेगा।
दुर्ग पुलिस की ये कार्रवाई बेशक तारीफ काबिल है, लेकिन कहीं न कहीं सवाल बैंक के अधिकारियों पर भी उठता है, जो अक्सर लोगों को झांसे में न आने की हिदायत तो देते हैं और खुद गलती का शिकार हो बैठते हैं। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए भिलाई से ROBIN MALL THAKUR की रिपोर्ट।